जब भी हम बहुत देर तक खड़े रहते हैं या कोई काम करते रहते हैं या कई बार बिना किसी रीज़न के भी हमारे Calf Muscles में पेन होता है। Calf Muscles यानी पिंडलियों में दर्द होता है। अगर आप देखोगे, ज़्यादातर लोगों से पूछोगे तो पीछे का जो ये मांस लटकता है ना, यहाँ पे बहुत दर्द होता है। इसको दबाने पे बड़ा अच्छा लगता है। ऐसे में इसको ठीक करने के लिए आप क्या कर सकते हैं? नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Neeraj rai, स्वागत है आपका Pharmahuts में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Calf Muscles Pain के बारे में। दोस्तों Calf मसल्स, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये पीछे की जो मांसपेशी होती है इसको कहते हैं, और इसको ट्रीटमेंट करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि what is the reason of pain in calf muscles, यानी कि Calf Muscles पिंडलियों में दर्द का कारण क्या है, तो इसका मेन कारण होता है विटामिन बी ट्वेल्व में कमी। अगर आपके बॉडी के अंदर विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है तो आपको पेन हो सकता है। आयरन फोलिक एसिड डिफिशिएंसीज की वजह से पेन हो सकता है। कैल्शियम की कमी है तो प्रॉब्लम हो सकती है। थायराइड की प्रॉब्लम है तब दर्द हो सकता है। डायबिटीज़ की समस्या में आपको यहाँ पे पेन होता है। हाइपर यूरिसीमिया यानी आपके ब्लड के अंदर में यूरिया की मात्रा, यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ गई है, उसकी वजह से आपको पेन हो सकता है। आप में डीप वेन थ्रोम्बोसिस है, डीप वेन थ्रोम्बोसिस यानी कि कहने का मतलब है कि ब्लड क्लॉट जम चुका है आपके जो डीप वेन्स हैं उसके अंदर में क्लॉटिंग हो चुकी है, तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। इसके अलावा थ्रम्बो थ्रम्बो एंजाइटिस हो चुका है, यानी कि आपको कहने का मतलब ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसमें आपके जो नसें होती हैं एक तरह से ब्लॉक हो जाती हैं, तो सीधे सीधे ब्लड सप्लाई नहीं मिल पाती है, ठीक है। तो वो जो कैपिलरीज होती है उसमें ब्लड सप्लाई सही से नहीं मिल पाती, तो ऑक्सीजन नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से पेन होता है। तो उसको देखो दबाने से क्या है ना कि थोड़ा बहुत ठीक हो जाता है, दबाने से जो ब्लड ब्लड का संचार होता है वो फैल जाता है चारों तरफ, तो उसकी वजह से पेन ठीक भी हो जाता है। लेकिन अगर किसी बीमारी की वजह से हो रहा है तो नहीं होता है सही, जब तक बीमारी ना सही हो। सिम्टम्स की बात करूं दोस्तों, से, बहुत आसान सा है कि आपको पेन होता है, ठीक है। यहाँ पे दबाने पे बड़ा अच्छा लगता है, इस तरह का पेन होता है, ठीक लगता है। क्या इंस्ट्रक्शंस आपको फॉलो करने हैं अगर आपके Calf Muscles में पेन हो रहा है? सबसे पहले दोस्तों इलाज का करने के लिए सबसे पहले तो कारण आपको पता होना चाहिए। अगर आपको काल्फ मसल ठीक करना है तो सबसे पहले कारण, रीज़न पता करिए कि प्रॉब्लम क्या है, और फिर उस प्रॉब्लम को ठीक करवाइए। चाहे अगर आप पेशेंट हैं तो आप प्रॉब्लम डॉक्टर्स को दिखाएं, प्रॉब्लम पता चल जाए, आप उसको ठीक करवाएं। ट्रीटमेंट के लिए कौन-कौन सी medicine दी जाती है उसकी बात करते हैं दोस्तों। ट्रीटमेंट के लिए दिया जाता है, अगर कैल्शियम आपका कम है तो कैल्शियम सैंडोज टेन एम एल का इंजेक्शन दिया जाता है। एक इंजेक्शन डेली देते हैं तीन दिन तक। इसके अलावा टैबलेट देते हैं calcium with vitamin D three, daily दे सकते हैं दस दिन तक, पंद्रह दिन तक, तीस दिन तक, जैसे कि समस्या हो।
इसके अलावा विटामिन बी ट्वेल्व को फुलफिल करते हैं, मिनरल्स को फुलफिल करने के लिए इंजेक्शन न्यूरोबियान दिया जाता है, टू एम एल अल्टरनेट डेज पर पाँच इंजेक्शन, यानी कि एक दिन छोड़ करके पाँच दिन, मतलब पाँच इंजेक्शन नंबर में देना है, दस दिन तक चलेगा। इसके साथ में इंजेक्शन दे सकते हैं विटामिन डी थ्री का, सिक्स लाख आई यू दे सकते हैं, जो कि I am दिया जाता है पेशेंट को। तो दोस्तों ये कुछ चीज़ें हैं जिसको दिया जा सकता है। बाकी दर्द का कोई इंजेक्शन या कोई दर्द की medicine देने का कोई मतलब नहीं है। थोड़ा सा पैर को दबा दीजिए, थोड़ा सा मसाज करिए ऑयल लगा के नॉर्मली, उससे क्या है कि आपका पेन सही होगा। बाकी कैल्शियम, मेनली कैल्शियम की कमी से न्यूरो और जो विटामिन्स कमी होती है उसकी वजह से दर्द करता है। बाकी अगर दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा है तो सिम्टम्स के हिसाब से आप पेशेंट को कोई भी एक दर्द निवारक पेन किलर यानी पेन किलर दे सकते हैं, कोई भी पेन किलर दे सकते हैं, ठीक है, जिससे वो उसका जो दर्द होगा वो ठीक हो जाएगा। मसल्स का जो प्रॉब्लम जिसमें एसिक्लो और पैरासीटामॉल कॉम्बिनेशन आप दे सकते हैं कोई। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने बात किया Calf Muscles Pain के बारे में। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।